बहनों भाइयों नमस्कार। मैं पंडित दिनेश नारायण पांडे आप सभी का ग्रहवाणी चैनल पर हार्दिक अभिनंदन करता हूं, आप सभी का स्वागत करता हूं, साथ ही आभार व्यक्त करता हूं जो आप ग्रहवाणी चैनल के प्रति दिलचस्पी दिखाते हैं। बहनों भाइयों, इस वीडियो में बड़ा महत्वपूर्ण एक सब्जेक्ट लेकर के आया हूं। अगर आप मेष लग्न के व्यक्ति हैं और कहीं ना कहीं आपके अंदर इच्छा है, एक जिज्ञासा है कि आपको सरकारी नौकरी मिलेगी या नहीं मिलेगी, मिलेगी तो कैसे मिलेगी, किस विभाग में मिलेगी, इसी बात को लेकर के आपके सम्मुख प्रस्तुत हूं। बहनों भाइयों, यहां मैं राशि की बात नहीं कर रहा हूं, एक बार पुनः आपका ध्यान आकर्षित करना चाहता हूं, मेष लग्न की बात कर रहा हूं। बहनों भाइयों, ये जो अग्नि प्रधान लग्न होती हैं, यानी जैसे मेष, सिंह, धनु, इन लोगों में वस्तुतः छोटी नौकरी करना नहीं चाहते, ये छोटे छोटे कार्यों से संतुष्ट नहीं रहते। नौकरी चाहते हैं तो ऊंचे लेवल की चाहते हैं, ये मानसिकता होती है। वर्ण भी क्षत्रिय होता है मेष लग्न का, तो स्वाभाविक है कि क्षत्रित्व का गुण रहेगा। आदेश देना चाहते हैं, आदेश का पालन उतना नहीं करना चाहते हैं। सरकारी नौकरी के लिए सूर्य से लेकर के राहु केतु तक किन किन भावों में स्थितियां होंगी तो आपको नौकरी मिल सकती है। यहां मैं सूर्य से लेकर के राहु केतु तक के सारे ग्रहों की स्थितियों को आपके समक्ष रखूंगा और उनमें से जितने ज्यादा योग आपकी जन्म कुंडली में होंगे, आपको सरकारी नौकरी मिलने के उतने ही ज्यादा चांसेज रहेंगे। जो ग्रह जितना बली होगा आपकी जन्म कुंडली में, उतना ही श्रेष्ठ चांस रहेगा आपको सरकारी नौकरी में। सबसे पहले बात करूं सूर्य की। सूर्य आपके लग्न में है, यानी मेष लग्न में है, तो निश्चित तौर पर अगर यह बली है तो आपको श्रेष्ठ उच्चाधिकारी पद दिलाता है गवर्नमेंट जॉब में। इस बात को समझ लीजिए।
लग्न में सूर्य होगा, उच्च अधिकारी का पद आप प्राप्त कर सकते हैं। जन्म कुंडली में और भी अगर ग्रहों की अच्छी स्थितियाँ हैं तो आप एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज में भी जा सकते हैं। अगर लग्न का स्वामी मंगल वो अगर पॉजिटिव सपोर्टिंग होकर के बैठा है तो निश्चित मैं कहूँगा कि आप सेना में जा सकते हैं, पुलिस विभाग के उच्चाधिकारी बन सकते हैं और अच्छे प्रशासनिक पद पर जा सकते हैं। मंगल तृतीय में हो, दसम में हो तो विशिष्ट लाभ मिलता है। अब तृतीय भाव में सूर्य हो, बहनों भाइयों, ये मेरे पिछले 30-35 साल के ज्योतिषीय अनुभव का निचोड़ मैं आपके सामने रख रहा हूं। जो मैंने महसूस किया, जो मैंने चेक किया प्रैक्टिकल में, वही चीज आपके समक्ष रख रहा हूं। तृतीय भाव में सूर्य होगा, आप सरकारी या अर्ध सरकारी संस्थाओं में, प्योर गवर्नमेंट या सेमी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स में आप जा सकते हैं, अच्छा पद पा सकते हैं और आपके जो अधीनस्थ कर्मचारी रहेंगे वो भी आपसे सुखी रहेंगे और संतृप्त रहेंगे। बहनों भाइयों, जिसके तृतीय भाव में सूर्य होता है वो अपने मेंटेनेंस का बड़ा ध्यान रखता है। ये एक विशिष्ट गुण होता है, अपने मेंटेनेंस का बहुत ध्यान रखता है। छठे भाव में सूर्य हो तो मेहनत तो अधिक करनी पड़ सकती है, क्योंकि आसानी से नहीं मिलती फिर गवर्नमेंट जॉब, मेहनत ज्यादा करनी पड़ेगी। पुलिस और सुरक्षा विभागों से संबंधित विभागों में आपकी नौकरी लग सकती है। सातवें भाव में सूर्य होगा तो आप अपनी बौद्धिक क्षमता से, आपकी पृष्ठभूमि कुछ भी हो, आप अपनी बौद्धिक क्षमता से गवर्नमेंट जॉब प्राप्त करते हैं, क्योंकि आप में बौद्धिक क्षमता प्रबल होती है। आप शिक्षा विभाग में जा सकते हैं, सैन्य उपकरण निर्मात्री विभाग जो है, जहां सेना के उपकरण निर्मित होते हैं, ऐसे विभागों में जा सकते हैं और वहां आपको अच्छी जॉब, गवर्नमेंट जॉब मिल सकती है। नवें भाव में अगर आपका सूर्य है तो आप सेना में जा सकते हैं, पुलिस विभाग में जा सकते हैं और वही जहां सेना के अस्त्र शस्त्र बनते हैं ऐसे सारे विभागों में आप जा सकते हैं। दसम भाव में सूर्य है तो आप प्रशासनिक सेवा में जा सकते हैं। अन्य योग अगर अन्य ग्रहों का सपोर्ट मिल रहा है तो निश्चित तौर पर आप प्रशासनिक अधिकारी बन सकते हैं।
उच्च पद की प्राप्ति हो सकती है। एकादश भाव में अगर सूर्य है तो आप एसएससी में जा सकते हैं, रेलवे में जा सकते हैं, न्याय विभाग में जा सकते हैं। और अगर केंद्र में चंद्रमा भी है आपकी जन्म कुंडली में, तो आप बैंक में जा सकते हैं, इंश्योरेंस कंपनीज में जा सकते हैं और अर्ध सरकारी जो भी सेमी गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट्स हैं उनमें सब में आप जा सकते हैं, आपको जॉब मिलेगी। अब चंद्रमा की बात करें तो अगर आपकी राशि मेष है, लग्न मेष है और राशि भी मेष है, तो और शुक्ल पक्ष का जन्म है, यानी आपका चंद्रमा पीड़ित नहीं है, तो समाज सेवा से जुड़े विभाग जो भी हैं उनमें आप जा सकते हैं। अगर आपकी राशि वृष है और जन्म आपका शुक्ल पक्ष में हुआ है, यानी चंद्रमा आपका अगर पीड़ित नहीं है, तो आप शिक्षा विभाग में जा सकते हैं, बैंक में जा सकते हैं, भू संपत्ति विभाग में जा सकते हैं और ऐसे विभागों में आपको नौकरी मिलेगी। अब आपकी अगर कन्या और मकर, वृष, ये तीनों राशियां हैं, तीनों राशियों में से कोई एक राशि है, वृष, कन्या या मकर, तो ज्यादातर व्यक्ति शिक्षा और अपनी बौद्धिक क्षमता के कारण निश्चित तौर पर गवर्नमेंट जॉब पा जा, पा जाते हैं, इसलिए प्रयास जरूर करना चाहिए। हां, चंद्रमा कहीं ना कहीं मजबूत होना चाहिए, यह विशेष ध्यान रखने की बात है। तुला राशि के व्यक्ति बैंक में जा सकते हैं, इंश्योरेंस कंपनी में जा सकते हैं, मेडिकल विभाग में जा सकते हैं। मिथुन राशि के व्यक्ति कृषि विभाग में जा सकते हैं, विकास खंड में जा सकते हैं, तहसील में जा सकते हैं और वहां पर आपको गवर्नमेंट जॉब मिलेगी। शर्त सिर्फ और सिर्फ एक है कि आपका चंद्रमा पाप पीड़ित ना हो, यानी शुभ चंद्रमा हो, अशुभ चंद्रमा ना हो। मंगल की बात करें तो तीसरे भाव में मंगल, अगर आपके मेष लग्न में तीसरे भाव में मंगल है तो सेना या पुलिस सुरक्षा एजेंसियों में नौकरी मिलती है, बिल्कुल मिलती है, लेकिन असावधानियों से नौकरी चली भी जाती है, इस बात का भी ध्यान रखिएगा। चतुर्थ भाव में मंगल है, आपको गवर्नमेंट जॉब मिलेगी, प्रयास भर करें आप, गवर्नमेंट जॉब मिलेगी, लेकिन असावधानियों से आपकी नौकरी चली भी जाती है। पांचवें भाव में अगर मंगल है तो सेना, पुलिस, तकनीकी विभागों में नौकरी, रेलवे में नौकरी का योग होता है। छठे भाव के मंगल का भी लगभग यही परिणाम होता है, यानी पंचम और खस दोनों में अगर मंगल है तो लगभग यही परिणाम मिलता है, आपको इन विभागों में नौकरी मिल जाती है। सातवें भाव में मंगल है तो अधिकतर टेक्निकल जॉब दिलाता है, आप ड्राइवर हो सकते हैं या अन्य किसी टेक्निकल विभाग या टेक्निकल जॉब पा सकते हैं। दसवें भाव में मंगल है तो आप सरकारी, अर्ध सरकारी जो भी यूनिट्स हैं उनमें सब में आप अच्छे अधिकारी बन सकते हैं, उच्च पदाधिकारी बन सकते हैं।
लेकिन अगर कहीं पाप पीड़ित है या बली नहीं है मंगल, तो सफलता मिलती जरूर है लेकिन देर से मिलती है। अब बुध की बात कर लें तो चौथे भाव में बुध अगर है आपका, मेष लग्न है, चौथे भाव में बुध है तो उच्च पदाधिकारी बनाता है, प्रयास करिएगा अच्छे से। बैंक में या ऐसे विभागों में जहां व्यापारिक लेन देन होता है, ऐसे सारे विभाग जहां व्यापारिक लेन देन होता है, कैश का लेन देन होता है, ऐसे सारे विभागों में आप उच्च अधिकारी बन सकते हैं। नौवें भाव में बुध है, आप बैंक में जा सकते हैं, शिक्षा विभाग में जा सकते हैं, अकाउंटेंट बन सकते हैं, अकाउंट सेक्शन की जॉब पा सकते हैं और सीए की जॉब पा सकते हैं। दसवें भाव में बुध होगा तो आप प्रशासनिक सेवा में जा सकते हैं, न्याय विभाग में जा सकते हैं या जनसंपर्क विभाग में आपको सूचना और जनसंपर्क विभाग में आपको नौकरी मिल सकती है। एकादश भाव में बुध है, शिक्षा विभाग में जा सकते हैं, जनसंपर्क सूचना विभाग में जा सकते हैं, संस्कृति विभाग में जा सकते हैं, नाट्य जैसे विभागों में भी आप जा सकते हैं और वहां आपको जॉब मिल सकती है। ये बहुत अनुभूत और परीक्षित योग बता रहा हूं मैं, जो मैंने अपने जीवन में अनुभव किया है, इस पर ध्यान रखिएगा। गुरु का प्रभाव, गुरु आपके द्वितीय भाव में है तो सरकारी नौकरी के योग बन जाते हैं, बशर्ते शनि की स्थिति आपकी कुंडली में अच्छी हो। संघर्ष ज्यादा करना पड़ सकता है। आप शिक्षक बन सकते हैं, प्रोफेसर बन सकते हैं। नवम भाव में गुरु है, आप उच्च शिक्षा प्राप्त कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती। मेष लग्न हो और नवम भाव में गुरु हो तो निश्चित तौर पर उच्च शिक्षा प्राप्त करते हैं और शिक्षा विभाग में उच्च पदाधिकारी हो सकते हैं, यानी एक अच्छे प्रोफेसर हो सकते हैं, एक अच्छे लेक्चरर हो सकते हैं, कोई अच्छे चांसलर हो सकते हैं, कुछ भी अच्छा हो सकते हैं, अच्छे पद की प्राप्ति होती है। अब शुक्र का क्या रोल है? चतुर्थ भाव में शुक्र रहता है तो गवर्नमेंट जॉब पाने की संभावनाएं पूरी रहती है, अतः प्रयास करना चाहिए। यहां कंफर्मिटी नहीं है, शुक्र से कंफर्मिटी नहीं है, इतना है कि प्रयास करिए। अगर चतुर्थ भाव में शुक्र है और अन्य ग्रहों का भी कहीं ना कहीं सपोर्ट मिल रहा है तो निश्चित तौर पर आपको गवर्नमेंट जॉब मिलेगी। इसी तरह शनि के बात करें तो शनि आपके चतुर्थ भाव में, नवम भाव में, प्रथम भाव में, प्रथम, चतुर्थ और नवम, इन भी, इन भावों में, इन हाउस में अगर शनि बैठा है मेष लग्न में और आपकी सोच सकारात्मक है, अगर नकारात्मक आप सोचते हैं तो बात गलत हो जाएगी। अगर सोच सकारात्मक है और आप आलस्य नहीं करते हैं, यानी कर्मठ हैं, और आपकी जन्म कुंडली में लग्नेश मंगल की स्थिति अच्छी है तो निश्चित तौर पर गवर्नमेंट जॉब आपको मिलती है। आप भरपूर प्रयास करें, आपको गवर्नमेंट जॉब मिल जाएगी। तो बहनों भाइयों, मेष लग्न में अगर द्वादश भाव में शनि है तो आपको कारागार विभाग में जॉब लग सकती है, मेडिकल विभाग में लग सकती है, धार्मिक ट्रस्ट जो गवर्नमेंट से नियंत्रित होते हैं ऐसे जगह पे जॉब लग सकती है, और भिक्षुक गृह में भी आपको जॉब लग सकती है, जो शेल्टर होम होते हैं, भिक्षुक गृह वगैरह जो नगर निगम के द्वारा संचालित होते हैं, ऐसी जगह भी जॉब लग जाती है। अब राहु और केतु भी आपको जॉब देते हैं। राहु की बात बता दें तो आपके चौथे भाव में मेष लग्न में अगर राहु है तो आप सेना में चले जा सकते हो, पुलिस में जा सकते हो, विद्युत विभाग यानी इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड में जा सकते हो, रेलवे में जा सकते हो, और बस केवल प्रयास करने की जरूरत है। अन्य ग्रहों का सपोर्ट अगर आपको मिले तो निश्चित तौर पर आप गवर्नमेंट जॉब पा जाएंगे। मंगल, शनि और राहु अगर इनका संयोग दसम भाव में बन रहा है, मंगल, शनि और राहु, तो आप राजनीति में भी बड़ी अच्छी सफलता प्राप्त कर सकते हैं, यहां तक कि सांसद बन सकते हैं, आप विधायक बन सकते हैं, मंत्री बन सकते हैं अगर मेष लग्न है तो। यानी वहां पर भी आप गवर्नमेंट विभाग से जुड़ करके एक अच्छे मंत्री बन सकते हैं। केतु की बात बता दें, केतु पंचम भाव में अगर मेष लग्न में है तो अच्छी शिक्षा आपको मिलती है और अच्छा उच्च पद आपको गवर्नमेंट जॉब में मिलता है। ज्यादातर ये प्रयोग पूर्णतः, ये योग पूर्णतः सफल होता है। लग्नेश मजबूत हो, चंद्रमा मजबूत हो, सूर्य की स्थितियां ठीक हो, यानी सपोर्टिंग ग्रह आपको सपोर्ट अच्छा कर रहे हो, तो निश्चित तौर पर सरकारी संस्थाओं में आप निदेशक बन सकते हैं और छोटे से छोटे पद की बात करें तो मैनेजर तक बन सकते हैं, प्रबंधक बन सकते हैं। दसम भाव में भी केतु अच्छे और उच्च पद का लाभ देता है। तो बहनों भाइयों, ये जो मैंने बताया है ये मेष लग्न में सूर्य से लेकर के राहु केतु तक के ग्रहों की स्थितियों का फल बताया है और ये वो प्रयोग बताया है, ये, ये वो फल बताए हैं जो ज्यादातर सिद्ध हो, सिद्ध हुए हैं, यानी, अ, सफल सिद्ध हुए हैं। और केवल ये देखने की जरूरत होती है कि सपोर्टिंग ग्रह एक दूसरे को सपोर्ट कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। लेकिन इतना आप मजबूत रहें कि इस तरह की स्थितियां आपकी कुंडली में हैं तो निश्चित आप तैयारी करें और आप सफल हो जाएंगे। गवर्नमेंट जॉब मिल जाएगी, थोड़ा सा देर से सही मिलेगी जरूर। आप सुखी रहें, समृद्ध रहें। इसी मंगलमयी कामना के साथ मैं एक बार पुनः आपसे विदा लेता हूं। प्रेम से बोलिए जय माता की।